देखिए एक नवालिक बच्ची के पिता ने रिपोर्ट दिया है जिसके बेस के उपर पहला धाना दौसा में मुकदमा मुर्तिब किया गया है बच्ची जो है उसका भी जिकलान हॉस्पिटल जो चाइल्ड हॉस्पिटल जैपूर में है वहाँ पर अभी टीम गठित करके उसका जो मेडिकल मौयना होना है और उसके बेस के ऊपर जो चीजने रोशन होंगी वो आगेर की जा रही है यहाँ पर सारे की सारी जो टीम्स हैं जो की जैपूर से भी दस्तयाब की गई है जो आकर इसमें अपनी अनुसंधानों ने पर रहम कर दिया है तो यह सारे किसमारे समग्र पहलूं को अभी देख रहे हैं और प्रिलिम्नरी स्टेज पे हैं हम अभी सारे और जितनी भी जो चीजें हैं उनको समग्र रूप से दे जनों से उनके बच्ची के पिता से और जो डॉक्टर्स हैं उनसे प्रिलिम्नरी इंटरेक्शन करके आया हूं और अपने मेला पुलीस ऑफिसर्स और यहां से सीनियर ऑफिसर्स वहां हैं और वहां पे उन्होंने अपना एक टीम गठित की है जो की बच्ची का प्रॉपर ज अधिशा नरदेशन में एक पूरे के पूरी जो टीम है अडिशनल एस्पी जो सीरियस ओफेंस यूनिट के इंचार्ज हैं वह इसमें तफ्तीशी अधिकारी हैं इनके मदद के लिए जो डॉक स्कौार्ड है वह भी रिक्विजन किया गया है साथ में जो एफिसल टीम है ज अधिशन के लिए अधिशन के लिए उचित नहीं होगा जैसे जैसे आगे चीजें उभर कराएंगी आप सबसे हम शेयर करेंगे जैसा मैंने पहले कहा हम सारे के सारे जो पहलू है एविडेंस के वो अत्यधूनिक प्रणालियों से उनको विक्सित करने और उनकी जांच में सारे की सारी टीम में जुटी है सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट जो है लेकिन उनका तफ्तीश के एंगल से क्योंकि हमें इस समय उसको गतिशीलता देनी है उसका इस पेशेयर नहीं कर सकते लेकिन उन सभी पहलूँ को कबर कर रहा है